हेलो फ्रेंड्स, ये ले रही हूँ मैं Mouldit Clay. आज मैं बनाऊंगी clay से jewellery. तो रेजिन बेस और हार्डनर को सेम सेम क्वांटिटी में लेके हाथ से अच्छे से मिक्स करना है। अब अच्छे से मिक्स होने के बाद मैं करूँगी थोड़ी पाउडर की यूज़। फिर उसके बाद मैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ पोर्शंस लेके उसको शेप देने की कोशिश करूँगी। तो मैं पहले बना रही हूँ एक neckpiece. तो मैं अभी पहला वाला जो बना रही हूँ, बीच में एक होल की, फिर और एक छोटा सा पेंडेंट हैंग करने के लिए, फिर कुछ और लेके पोर्शंस लेके मैं दूसरा कुछ बना रही हूँ। इसी तरह मुझे जो चाहिए मैं बनाते जाऊँगी और थोड़ा different different डिज़ाइन की भी मैं कुछ बनाऊँगी। इस तरह मैंने बहुत सारा कुछ बना लिए है। अभी उन सबको मैं सूखने के लिए रख दूँगी। अभी सूखने के बाद मैं करूँगी gesso की अप्लाई। तो मैं उसके बाद मुझे थोड़ी पेंटिंग करने के लिए इजी रहेगी। अभी इस तरह मैंने gesso dry होने के बाद मैं पहला वाला शुरू कर रही हूँ। तो पहले वाले में मैं पेंसिल से कुछ रफ में बना दी। फिर अभी मैं acrylic कलर यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैं डार्क ग्रीन यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा सा लाइट ग्रीन में ब्राउन कलर मिला के ऐसे निकाली थी डार्क ग्रीन। फिर उसमें कुछ और फूल और डिज़ाइंस बना रही हूँ। इसी तरह मैं बनाते जाऊँगी, देखते हैं कैसा बनती है। धीरे धीरे मैं और भी कुछ डिटेलिंग का काम करूँगी। तो इस तरह मेरा फर्स्ट वन कंप्लीट हो गया। अभी मैं कर रही हूँ सेकेंड वन। यहाँ पे मैं थोड़ा ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ। उसके ऊपर मैं अभी बनाऊँगी ट्राइबल art, एक क्यूट सी कपल। अभी इस तरह मैं बनाते जाऊँगी। देखते हैं सेकेंड वन भी कैसी बनती है। वेल, आप लोगों को पता नहीं होगा शायद, मुझे ट्राइबल art बहुत पसंद है। मेरे दोस्त लोग बोलते हैं मैं ट्राइबल art में एक्सपर्ट हूँ। <laughs> पता नहीं सच बोल रहे हैं या झूठ। इस तरह मेरा सेकेंड वन भी हो गया कंप्लीट और मैं अभी बना रही हूँ थर्ड वन। इस तरह मैं कुछ न कुछ बनाते जा रही हूँ। ओफ, गिर गई। अभी मैं उसके ऊपर एक छोटी सी क्यूट सी फूल बना लूँगी वाइट कलर में। वैसे यहाँ पे मैं सारी acrylic कलर ही यूज़ कर रही हूँ, acrylic कलर यूज़ करके ही सब बना रही हूँ। तो यहाँ पे एक फूल, थोड़ी सी पत्ती, सब वाइट कलर की। अभी मैं बना रही हूँ और एक। तो यहाँ मैं कर रही हूँ रेड acrylic की यूज। अभी उसके ऊपर वाइट में थोड़ा और मैं करूँगी डिटेलिंग का काम, थोड़ा कुछ भी बनाऊँगी। वैसे आप लोग कुछ भी बना सकते हो, जो भी मन में आए वो बना सकते हो। तो इस तरह मेरा लास्ट वन मैं अभी कर रही हूँ। यहाँ पे मैं कर रही हूँ ब्लू acrylic. अभी ब्लू acrylic को मैं अच्छे से चारों तरफ से कलर से भर दूँगी। अभी उसके बाद मैं करूँगी वाइट की यूज़ और उसके ऊपर मैं करूँगी थोड़ी और सी डिज़ाइन के काम। तो इस तरह मैं बहुत सारा कुछ बनाते जा रही हूँ। शायद आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा, तो आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लग रहा है। तो इस तरह मैं बहुत सारा कुछ कर रही हूँ डिज़ाइन और ये हो गई मेरी कंप्लीट। अभी ये सब कम ख़त्म होने के बाद मैं करूँगी Varnish की यूज, तो मेरी कलर प्रोटेक्ट रहे। तो यहाँ मैं कर रही हूँ ग्लॉस Varnish की यूज। देखिए, कोई भी पेंटिंग करे या फिर clay में कुछ भी बनाए, पेंटिंग ख़त्म होने के बाद, आई मीन कलर का काम ख़त्म होने के बाद Varnish यूज़ करना मस्ट है। ये हमेशा के लिए प्रोटेक्ट करेगी आपकी कलर को, ठीक है। तो इस तरह मेरा Varnish का काम फिनिश होने के बाद मैं अभी एक earrings में पिन अटैच करूँगी। मैं यहाँ पे यूज़ की थी फेविक्विक। अभी मैं पिन अटैच करके इसको थोड़ी देर सूखने के लिए रख दूँगी। इस तरह मैं धीरे-धीरे सब कुछ बनाते जाऊँगी। इसको अभी मैं पिन अटैच कर दी, अभी मैं इसको रख दी। अभी मैं यहाँ पे ने जो neckpiece बनाई थी वहाँ पे मैं एक चेन अटैच कर रही हूँ और यहाँ पे भी जो पहले वाले बनाई थी उसमें भी एक थ्रेड अटैच कर रही हूँ। तो इस तरह मैं सारा काम फिनिश करूँगी। तो यहाँ पे भी एक earrings में Hook अटैच की थी, तो इस तरह मेरा सारा हो गया है फिनिश। तो अच्छा लग रहा है ना, काफ़ी खूबसूरत रहे ना, मतलब क्यूट है ना। तो आप लोगों भी मुझे बताइएगा कि आपको इनमें से कौन सा सबसे अच्छा लग रहा है। तो इस तरह करके मैं धीरे-धीरे अपनी सारी jewellery का काम फिनिश करूँगी। तो है ना काफ़ी क्यूट। तो मुझे बताइए आप लोगों को ये सब कैसा लगा, अग-, अपने घर में भी ट्राई कीजिए। सो देखने के लिए thank you, love you, bye bye.